अस्सलाम वालेकुम। हेलो दोस्तों, मैं जुलेखा अरफात जुलेखास किचन डॉट कॉम से। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो लाल सब्सक्राइब का बटन दबाएं और बराबर में जो बेल आइकन है उसे भी ऑल नोटिफिकेशंस पर क्लिक करें। ऐसा करने से आपको मेरी रेसिपी सबसे पहले देखने मिलेगी, वो भी फ्री में। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक जरूर कीजिएगा। तो चलिए देखते हैं आज की रेसिपी।
तो चलिए आज हम बनाते हैं एक सिंपल सा पर बढ़िया सा डेजर्ट जिसका नाम है fruit custard. वैसे कुछ डेजर्ट्स की रेसिपी मैं मेरे चैनल पर अपलोड की हूँ, आपके लिए लिंक्स डिस्क्रिप्शन के अंदर डाल दूँगी, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा। सबसे पहले एक लीटर से मैं आधा कप दूध निकाल कर साइड पर रख देती हूँ और एक पतीली के अंदर जो बाकी का एक लीटर का बचा हुआ दूध है वो डाल दीजिए। फास्ट आंच पर चालू कर दीजिए और उसे एक उबाल खिला लीजिए। वैसे ये फुल फैट दूध है। हाँ, जब तक उबाल हो रहा है यहाँ मैं आपको बता देती हूँ कि ये मैंने चार टेबलस्पून कस्टर्ड लिए, वैनिला फ्लेवर लिया है। चलिए एक उबाल आ चुका है, मैंने चूल्हे को मीडियम आंच कर लिया है। मैं एक बार चला लेती हूँ क्योंकि मेरी जो पतीली है वो थोड़ी सी ज़्यादा छोटी है, आप थोड़ी बड़ी उंडी लीजिएगा। चलिए अब मैं डाल देती हूँ एक आठ टेबलस्पून शक्कर। आप चाहें तो कम या ज़्यादा कर सकते हैं और इसे मीडियम आंच पर बार बार चलाते रहें, दो तीन मिनट तक इसे पकाएं, तब तक पकाएं जब तक शक्कर नहीं पिघल जाती। साइड पर ये जो हमारा दूध रखा है आधा कप और चार टेबलस्पून कस्टर्ड रखा है वैनिला वाला, ये दोनों मिक्स कर लीजिए अच्छे से, एक बहुत अच्छा घोल बना लीजिए क्रीमी टेक्सचर वाला, बिल्कुल भी गुठलियाँ ना रहें, इस तरीके से मिक्स कर लीजिए और इसे साइड पर रख दीजिए। दो मिनट हो चुके हैं, शक्कर पिघल चुकी है। वैसे मैंने हल्का मीडियम से लो पर ही रखा था, मेरी पतीली डीप नहीं है इसके लिए, तो अब मैं मीडियम आंच कर देती हूँ। और ये जो, जो मिक्सचर है कस्टर्ड का साइड पर रखा था वो हल्का हल्का डाल देती हूँ और चलाते रहिए कंटिन्यूस, और इसे मीडियम आंच पर बार बार चलाते हुए तकरीबन दो से तीन मिनट तक पकाएं। अच्छा, आपने अगर कम गाढ़ा चाहिए तो आप क्या कीजिए, चार टेबलस्पून कस्टर्ड डालने के बजाय तीन डालिए। मुझे गाढ़ा अच्छा लगता है और fruit custard में तो बेशक गाढ़ा ही अच्छा लगता है, क्योंकि जब आप फ्रूट डालते हैं तो फिर वो जाके थोड़ा सा पतला भी हो जाता है। चलिए दो से ढाई मिनट हो चुकी है मीडियम आंच पर पककर बार बार चलाते रहिएगा। जब दो तीन मिनट हो जाए तो चूल्हा कर दीजिए बंद। रूम टेम्परेचर पे थोड़ा आ जाने दीजिए, हल्का थोड़ा ठंडा हो जाए तो एक प्याली में निकाल कर उसे फ्रिज में ठंडा करने के लिए एक घंटे के लिए साइड पर रख दीजिए ढक कर। उसके बाद मैंने फ्रूट्स काट लिए। ये वन फोर्थ कप बारीक कटे हुए रेड ग्रेप्स हैं, ये वन फोर्थ कप बारीक कटे हुए ग्रीन ग्रेप्स हैं, आधा कप बारीक कटा हुआ मैंगो है, एक से दो बारीक कटे हुए केले हैं और वन फोर्थ कप बारीक कटा हुआ एप्पल्स हैं। इसे भी मैंने काट के फ्रिज में ठंडा करने रख दिया था सो that दोनों ठंडा सर्व कर सकूं। चलिए आप चाहें तो एक घंटे के बाद ही निकाल लें कस्टर्ड को, मैंने दो चार घंटे के बाद निकाला है, इसके लिए थोड़ा सा ज़्यादा गाढ़ा है, मुझे गाढ़ा ही पसंद है और आप गाढ़ा भी सर्व कर सकते हैं। अच्छा, मैंने ये सारा जो फ्रूट्स काट के रखा है वो सारा मैं डालकर मिक्स कर लेती हूँ।
ये ठंडे ठंडे fruit custard को मैं एक बड़े से प्याले में निकालती हूँ और इसके ऊपर मैंने जो साइड पर है ना थोड़े से फ्रूट बारीक कटे हुए रखे थे, इनसे डेकोरेट करूँगी और ठंडा ठंडा fruit custard सर्व करूँगी। अच्छा, ये तो मैं प्रेजेंटेशन कर रही हूँ, अगर आपने नहीं करना है तो आप स्किप कर सकते हैं। अच्छा, अब यहाँ पर जो फ्रूट्स मैंने लिए हैं वो मैंने मेरे स्वाद अनुसार लिए हैं, आपको नहीं कोई चीज़ डालनी तो आप स्किप कर सकते हो, और कोई फ्रूट्स जो आपको अच्छे लगते हैं और मैंने नहीं डाले तो आप बारीक काट कर इसमें डाल दीजिए। फ्रूट्स बाद में डालने के बजाय जब आप कस्टर्ड को प्याले में निकालते हो उसी टाइम पे बारीक कटे हुए फ्रूट्स डालकर डायरेक्टली ठंडा करने रख दीजिए फ्रिज में। तो ये हो गया हमारा मज़ेदार सा डिलीशियस ठंडा ठंडा fruit custard सर्व होने के लिए रेडी।
तो ये थी आज की रेसिपी। अगर आप मेरी ये रेसिपी बनाएं तो मेरे साथ कमेंट सेक्शन में जरूर शेयर कीजिएगा। मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। फिर से हाजिर होंगी एक शानदार रेसिपी के साथ। अंटिल then take care, अल्लाह हाफिज, बाय बाय।